इन दिनों जर्मनी के एक सिंगर को भारत में काफी सराहा जा रहा है। इतना ही नहीं, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी भी इस सिंगर की जमकर तारीफ कर चुके हैं और उन्होंने हाल ही में इस 21 वर्षीय सिंगर और उनकी मां से मुलाकात भी की। इस मुलाकात की फोटो और वीडियो पीएम मोदी ने अपने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर शेयर की थी। इसके साथ ही पीएम मोदी ने जर्मन भाषा में पोस्ट भी लिखा था। अब उस पोस्ट पर जर्मनी के चांसलर ने हिंदी में जवाब दिया है। दरअसल अयोध्या में राम मंदिर की प्राण प्रतिष्ठा से पहले ram aayenge गाकर इंटरनेट पर छा जाने वाली german singer से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने मंगलवार को मुलाकात की थी। तमिलनाडु के पल्लादम में मुलाकात के दौरान german singer cassandra mae सिप्टमैन ने प्रधानमंत्री को भजन भी गाकर सुनाया। वहीं पीएम मोदी भी इस दौरान भजन का आनंद लेते नजर आए। इसका एक वीडियो भी सामने आया है। इसमें कैसेंड्रा भजन गा रही है और पीएम मोदी उसका आनंद लेते दिख रहे हैं। इस मुलाकात के बाद पीएम मोदी ने एक्स पर फोटो और वीडियो शेयर किया। वीडियो में कैसेंड्रा पीएम को भजन सुना रही है। इसके साथ ही पीएम ने जर्मन भाषा में पोस्ट भी लिखा। इसमें उन्होंने कहा, कैसेंड्रा माई सिप्टमैन की सुरीली आवाज़ व्यापक रूप से जानी जाती है। पल्लादम में मैं उनसे और उनकी मां से मिला। भारतीय सांस्कृतिक संगीत और भोजन के प्रति कैसेंड्रा के प्रेम के बारे में हमारी अद्भुत बातचीत हुई। बेशक उनका मुख्य आकर्षण तमिल और शिव शिवमय मगा तमिलनाडु पाँच बेशक उनका मुख्य आकर्षण तमिल में शिवमय मगा और अच्युतम केशवम गाना था। अब प्रधानमंत्री मोदी के इस पोस्ट पर जर्मनी के चांसलर ओलाफ स्कोल्ज की प्रतिक्रिया सामने आई। इसमें ओलाफ स्कोल्ज ने हिंदी में पोस्ट लिखकर कहा कि संगीत दोनों देशों को जोड़ता है। जर्मन चांसलर ने अपने पोस्ट में लिखा, यदि आपने जर्मन में लिखा है मेरे प्रिय मोदी, निसंदेह मैं हिंदी में जवाब दूंगा। यह अच्छा है कि संगीत भी हमारे देशों को जोड़ता है। बता दें कि पीएम मोदी ने सितंबर 2023 में अपने कार्यक्रम मन की बात 21 साल की german singer cassandra का जिक्र किया था। वे आंखों से देख नहीं सकती। कैसेंड्रा ने पिछले दिनों जगत जाना पालम और शिव पशात्रम श्रोतम का ज्ञान भी, गायन भी किया था। इसी का जिक्र करते हुए पीएम मोदी ने जर्मन सिंह की तारीफ की थी। उन्होंने कहा था, इतनी सुरीली आवाज़ और हर शब्द भावनाओं को दर्शाता है। हम ईश्वर के प्रति उनके लगाव को भी महसूस कर सकते हैं। आपको जानकर हैरानी होगी कि यह आवाज़ जर्मनी की एक बेटी की है।
बता दें कि कैसेंड्रा ने अपने इंस्टाग्राम अकाउंट पर वीडियो शेयर किया था। इसके बाद सोशल मीडिया पर वो वायरल हो गया। उन्होंने अपने पोस्ट में लिखा, मैं 22 तारीख से पहले समय पर पहुंचना चाहती थी, इसलिए मुझे उम्मीद है कि आप सभी को मेरा संस्करण पसंद आएगा। कैसेंड्रा की राम आएंगे भजन प्रस्तुति को लाखों लोग देख चुके हैं।